हेलो जी गाइस कुट मॉर्निंग कैसे हो आप सब होपसो अच्छे होंगे मैं भी ठीक हूँ आज कल मेरी दिन की शुरुआत बहुती लेट लतीफ हो रही है देख सकते हैं सुरज भी निकल आया जिस दिन मैं लेट से उठती हूँ उस दिन मेरी बढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हो पाती आज कल वेदर भी पूरा निंद वाला बना हुआ है लेकिन ऐसे वेदर में निंद से लड़कर जो पढ़ेगा सिलेक्शन भी उसी का होगा है ना क्योंकि कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पढ़ता है अगर हम अभी निंद से नहीं लड़ सकते तो ये कैसे सोच सकते है कि हमारा सिलेक्शन होगा क्योंकि हम अभी सो रहे हैं तो कोई दूसरा है जो उठकर पर रहा है तो मैं जल्दी जल्दी यहाँ पे काम अपने निप्टाने में लगी हुई हूई हूँ उसी के साथ मेरा बच्चा भी देखो मेरी हिल्प करने में लगा हुआ है देखो कितने अच्छे तरीके से वेजी टेबल चॉप करने में लगा हुआ है मैं जब भी सबजी काटती हूँ इसका जीद रहता है मुझे भी कट करना है थोरे दिर के लिए पूरे प्रेकॉशन के साथ दे देती हूँ ले कट ले लेकिन मेरा पूरा द्यान इसी पे रहता है कहीं ये अपना हाथ ना कट ले अब ये मुझे पायल पहनाने में लगा हुआ है खैर इसकी मस्ती तो चलती रहेगी इसी के साथ आप सब के साथ मुझे एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना है बी एस पी एच सी एल का वेकेंसी जो मार्च में निकला हुआ था वो फिर से री ओपें हो गया है अगर आप ग्रेजुएशन पास है बीकॉम पास है या फिर आईटी पास है इंजिनियर किया हुआ है तो इसमें बहुत सारी वेकेंसी है बहुत सारी पोस्ट के लिए वेकेंसी निकला हुआ है अगर आपने पहले फिल नहीं किया हुआ है तो आप अभी फिल कर सकते हैं फर्स्ट ऑक्टूबर आज के ही दिन से ये रि ओपन हो गया है, आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, बेकॉम पास जो भी है वो जुनियर एकाउंटेंट के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा मौका है, जिसने भी फर्स्ट टाइम अगर फॉर्म फिल न यहां पर मेरा बेबी सो गया है, सोने के बाद थोरी देर की मैं पढ़ाई करूंगी, होप सो गाईस आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी